नमस्कार, मैं G R B sir, senior faculty at Resonance. आज मैं आपके सामने इस समय आपके सामने पेश हुआ हूँ और इस समय मकसद है JEE Main का exam जो अभी शाम को हुआ है, या आखिरी exam था इस इस सीज़न का जो आप देख रहे हैं, इस आखिरी सीज़न सीज़न के इस आखिरी exam का मेमोरी बेस्ड पैटर्न। हमारे पास असली पेपर नहीं है, असली पेपर आने में कुछ समय लगेगा। मैं आपके सामने लेके आया हूँ मेमोरी बेस्ड जो हमने हमारे ही बच्चों से पूछ के बनाया है। कुछ सवाल हमारे पास आए हैं, पूरा पेपर हम नहीं ला पाए, लेकिन हाँ हम लगभग 22 questions के आसपास लाए हैं। उन्हीं questions को हम बारी बारी से देखेंगे। सबसे पहला सवाल जो आपके सामने है, टू पॉइंट चार्जेस आपको दे रखे और ये दोनों चार्जेस जिस जगह पे दे रखे वो जगह आपको फिगर में दिखा रखी है। ये इक्वेटोरियल एक्सिस है और इस इक्वेटोरियल एक्सिस पे एक चार्ज जिसका नाम है Q वो रखा हुआ है। आपसे पूछा क्या जा रहा है, determine the distance from O at the equatorial axis where where force on charge Q is maximum. Examiner आपसे पूछ रहा है कि इस चार्ज को हम कहाँ रखें, इस चार्ज को हम कहाँ रखें जिससे कि इस पे फोर्स मैक्सिमम आ सके। अगर आप इस सवाल को देखेंगे तो ये बहुत ही स्टैंडर्ड सवाल है। आप जानते हैं ये उस ट्रिक का सवाल है जिसमें हम एक रिंग बनाते हैं और रिंग का जो ई का फॉर्मूला होता है वही हम इसके लिए भी लगाते हैं। अगर हमारी एक रिंग होती और उसका चार्ज टोटल टू क्यू होता तो उसका जो ई का फॉर्मूला होता वो होता K two Q X upon X square plus D square के पावर थ्री बाई टू। याद रखिए उस ट्रिक का बेसिक कंसेप्ट था x ये दूरी है और r वो रेडियस है जिसे हम रिंग का रेडियस कहते हैं। इस समय रिंग का रेडियस d है, इसलिए फॉर्मूले के अंदर जो स्मॉल are square होता है उसकी जगह हमने d square लिखा है। E आपके सामने है, ये E अलग अलग x की दूरी पर अलग अलग होगा। अगर आपसे कोई पूछे कि फोर्स कितना होगा तो आप बोलोगे फोर्स होगा क्यू ई। क्या ये फोर्स अलग अलग डिस्टेंस पे अलग अलग होगा? बिल्कुल होगा। X अगर बदलेगा तो ये E बदलेगा और अगर E बदला तो ये फोर्स भी बदलेगा। सवाल ये उठता है कि x की ऐसी कौन सी वैल्यू के लिए ये फोर्स मैक्सिमम हो सकता है। हम सब जानते हैं जब कोई चीज़ किसी का फंक्शन हो और आपको ये मालूम करना हो कि उस फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा तो आपके पास एक ही ऑप्शन होता है और वो होता है differentiate d f by d x is equals to zero, और वही हमने किया भी है। आप जब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, वेरी बेसिक डिफ्रेंशिएशन जो आप इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हो, इलेवन क्लास में भी थोड़ा बहुत पढ़ते हो, इसको सॉल्व करने के बाद जो x निकल के आएगा ना बच्चों, वो निकल के आएगा d बाई रूट टू। तो आंसर इसका होगा d by root two. Option के अकॉर्डिंग इसका आंसर होगा आंसर टू।
ये सवाल आप देख रहे हैं, ये सवाल बेसिकली थर्मोडायनेमिक्स का सवाल है। सवाल में आपको एक गैस को V1 से V2 तक three different process isobaric, adiabatic and isothermal, तीन डिफरेंट प्रोसेस से आप अपनी इस गैस को वॉल्यूम V1 से वॉल्यूम V2 की तरफ एक्सपांड कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू सवाल। सवाल में इन तीनों प्रोसेस के वर्क डन आपको दे रखे हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा वर्क डन ज़्यादा है, कौन सा वर्क डन कम है, वगैरह वगैरह। आपसे कंपेयर करवाया जा रहा है इन तीनों वर्क डन को। इस सवाल को जब आप करेंगे तो सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि सबसे पहले आपको पीवी ग्राफ बनाना पड़ेगा इन तीनों प्रोसेस के लिए। तो पीवी ग्राफ बनाने के लिए आपको सबसे पहले V1 और V2 की इस तरह की दो वर्टिकल लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, जो कि आपको बताता है कि हम V1 से स्टार्ट करेंगे और इस प्रोसेस को हम V2 वाली लाइन पे ख़त्म करेंगे, क्योंकि फाइनल वॉल्यूम तीनों ही प्रोसेस में V2 है। अब ज़रा देखें हम तीनों प्रोसेस को कैसे बनाएंगे। इनिशियल स्टेट ये है, आइसोबैरिक का मतलब है प्रेशर कांस्टेंट होगा तो उसकी लाइन ऐसे बनेगी। अब आती है बात आइसोथर्मल और एडियाबैटिक प्रोसेस के केस में क्या होगा। हम सब जानते हैं कि एडियाबैटिक और आइसोथर्मल के स्लोप सेम नहीं होते। ये ये मालूम है सबको कि एडियाबैटिक प्रोसेस का स्लोप आइसोथर्मल से अधिक आएगा, ज़्यादा आएगा। And if it is it has more slope, इसका सीधा मतलब ये है कि W1 और W2 की जब आप कंपैरिजन करोगे तो आप ये कह सकते हो कि ये वाला जो ग्राफ है इसका स्लोप इस वाले से ज़्यादा है, ये एडियाबैटिक है और ये आइसोथर्मल है। तो आइसोथर्मल, एडियाबैटिक और आइसोबैरिक तीनों के ग्राफ आपके सामने है। हम ये भी जानते हैं कि वर्क डन जो होता है वो area under the graph of PV होता है। अगर पीवी ग्राफ आपके पास है और आप एरिया निकाल सकते हैं तो आप वर्क डन भी निकाल सकते हैं। तो अगर आप एरिया देखेंगे, एडियाबैटिक प्रोसेस का एरिया यहाँ से लेकर यहाँ तक आएगा। अगर आप आइसोथर्मल प्रोसेस का वर्क डन देखेंगे तो आप कह सकते हो कि उसका एरिया और बड़ा आएगा। और अगर आप आइसोबैरिक प्रोसेस का खेल देखोगे तो उस खेल में आपको समझ में आ रहा है कि इसका वर्क डन सबसे ज़्यादा आएगा क्योंकि इसका एरिया सबसे बड़ा है। तो आप ये कह सकते हो कि इन तीनों प्रोसेस में सबसे ज़्यादा वर्क डन आइसोबैरिक का होगा, जो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन W3 है। देखिए, और अगर आपसे कोई पूछे कि सबसे कम वर्क डन किस केस में आएगा तो आप बोलोगे एडियाबैटिक प्रोसेस में आएगा, जिसका work done according to question W2 है। तो W2 सबसे पीछे होगा, W3 सबसे आगे होगा, और ऐसा ऑप्शन यहाँ पे ऑप्शन 2 है, इसलिए इसका आंसर होगा आंसर 2। ये सवाल ग्रेविटेशन का सवाल है। इस सवाल में हमें अर्थ जो कि रोटेट कर रही है और उसके टाइम पीरियड के ऊपर ये सवाल पूछा गया है। हमें ये बताया गया है कि एक ऑर्बिट में हमारी अर्थ रोटेट कर रही है और टाइम पीरियड है सेवन आवर बोला जा रहा है सवाल में। फिर सवाल में ये भी कहा जा रहा है कि अगर रेडियस ऑफ ऑर्बिट को हम थ्री टाइम्स कर दे, थ्राइस का मतलब है थ्री टाइम्स कर दे, तो नया टाइम पीरियड कितना होगा। तो सवाल बहुत सिंपल है। ये सवाल इस कॉन्सेप्ट पे है कि जब कोई अर्थ गोल गोल सर्कुलर मोशन पे गोल गोल घूम रही है तो उसका जो टाइम पीरियड का स्क्वायर होता है वो प्रोपोर्शनल टू आर क्यूब होता है, जहाँ पे आर उसका रेडियस ऑफ ऑर्बिट होता है।
तो हमने भी इसी फॉर्मूले को यूज़ किया, T square proportional to R cube. अब बहुत सिंपल है, टी स्क्वायर में एक जगह हमने टाइम लिखा सेवन जब रेडियस आर था, और जब रेडियस थ्री आर हो गया तो उस समय टाइम टी हो गया। अब आप जब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, सेवन का square upon T square, R upon three R का होल क्यूब, तो सॉल्व करते करते लास्ट में आपको मिलेगा seven into three root three. Root three का वैल्यू हम सबको पता होता है वन पॉइंट सेवन होता है, तो हमने वन पॉइंट सेवन रखा। सॉल्व करने पर इसका आंसर थर्टी फाइव पॉइंट सेवन आ रहा है। अब थर्टी फाइव पॉइंट सेवन जब आप देखेंगे तो एग्जैक्टली थर्टी फाइव पॉइंट सेवन आपको कहीं दिखने वाला नहीं है, लेकिन थर्टी फाइव पॉइंट सेवन थर्टी सिक्स के बहुत करीब है, इसलिए इसका आंसर थर्टी सिक्स होगा, यानी आंसर वन। ये सवाल कम्युनिकेशन सिस्टम से आया हुआ सवाल है। सवाल बहुत सिंपल है, आपको एक आपको एक एक टावर दे रखा है जो कि सिग्नल टावर है, और उस सिग्नल टावर की हाइट भी आपको गिवन है, और वो हाइट गिवन है 125 मीटर। फिर आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर हमें जो रेंज ये टावर कवर कर रहा है इस समय, अगर उस रेंज को हमें इंक्रीज़ करना है, हम चाहते हैं कि इस टावर से जो सिग्नल हम धरती पर पहुंचा पा रहे हैं उस सिग्नल की रेंज को हमें अगर डबल करना है तो हमें अपने इस टावर की हाइट का क्या करना होगा, इसकी नई वैल्यू क्या होगी। ये सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि पहले 125 थी, रेंज को आपको डबल करना है, आपको बताना है कि रेंज को डबल करने के लिए नई height of height of this tower, signal tower क्या होना चाहिए। एक फॉर्मूला होता है, अगर रेंज ऑफ सिग्नल का किसी हाइट, अगर एंटीना की हाइट एच दे रखी है, अर्थ का रेडियस आर दे रखा है आपको, ये जो अर्थ का रेडियस है अगर ये आर है, और एग्जामिनर आपसे पूछे कि क्या रेंज ये एंटीना कवर कर पाएगा, ये टावर जो है वो कितना कवर कर पाएगा, तो उसका एक फॉर्मूला होता है, और फॉर्मूला होता है R T the range is equal to root two H R, where H is the height of antenna, height of this tower. Tower का मतलब ये है कि एंटीना किस हाइट पर है, ये एंटीना है जो सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहा है। तो बहुत सवाल सिंपल है, आपको रेंज को डबल करना है। आप खुद सोचिए अगर इस रेंज को डबल करना है तो इस हाइट को कितना करना होगा। आप जब इस हाइट को फोर टाइम्स करेंगे तभी ये रेंज डबल होगी। अब हाइट को अगर फोर टाइम्स करना है तो पुरानी हाइट कितनी है, पुरानी हाइट 125 है। जब आप इसे फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा 125 इंटू फोर जब आप करेंगे तो आंसर आएगा 500। तो इसका आंसर होगा 500 मीटर। आंसर थर्ड। ये सवाल इलेक्ट्रिक करंट चैप्टर से ईएमएफ पे बेस्ड है, आप कह सकते हो इलेक्ट्रिक सेल पे बेस्ड है। सवाल क्या है? सवाल यह है कि आपके पास दो सेल है और दोनों एक जैसे हैं, दोनों का ईएमएफ भी सेम है, दोनों का इंटरनल रेजिस्टेंस भी सेम है। एक बार इन दोनों सेल को सीरीज में लगाया गया और सीरीज में लगाने के बाद इसको सामने इस लोड रेजिस्टर के सामने लगा दिया गया।
एक बार इन दोनों सेल को पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगाया और पैरेलल कॉम्बिनेशन को भी इस लोड रेजिस्टर के सामने लगाया गया। फिर आपसे पूछा क्या जा रहा है, आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर ये कॉम्बिनेशन जितना करंट इसमें भेजेगा, अगर उतना ही करंट ये कॉम्बिनेशन भी इसके अंदर भेजता है, तो आपको मालूम करना है कि इस केस में internal resistance of the cell यानी स्मॉल are कितना होगा। तो सवाल में बोला गया है कि ये जितना करंट भेजेगा उतना ही करंट ये भी भेजेगा। अब इस करंट को हम कैसे निकालेंगे, सारा खेल इसी का है। आप इस कॉम्बिनेशन को सीरीज कॉम्बिनेशन मानेंगे और यह है सीरीज कॉम्बिनेशन, तो इसका जो ईएमएफ इक्विवेलेंट आएगा वो इन दोनों को ऐड करके आएगा, वो टू ई आएगा। और अगर आप इसका इंटरनल रेजिस्टेंस भी निकालेंगे तो वो भी इन दोनों को ऐड करके आएगा, वो आएगा टू आर. ये पैरेलल कॉम्बिनेशन में, पैरेलल कॉम्बिनेशन में जब आपसे कोई पूछे कि ई इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या होता है, तो वो होता है ये जो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ। और अगर आप इस फॉर्मूले को लगाएंगे तो ई इक्विवेलेंट निकल के आएगा ईएमएफ के बराबर, जो मैंने यहाँ लिखा हुआ है। अगर आप इन दोनों का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे तो उसका भी formula one upon R equivalent is equal to one by R plus one by R होगा, और यहाँ से आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आर बाई टू आ रही है। ये तो हुआ ई इक्विवेलेंट और आर इक्विवेलेंट निकालने का खेल। अब सवाल ये उठता है कि इसके बाद क्या करना है, तो इसके बाद हम इस करंट को निकालेंगे। इस करंट को निकालने के लिए हमारे पास है टू ई एम एफ और साथ में ये कैपिटल आर, और कैपिटल आर में हमें ऐड करना पड़ेगा प्लस टू are को। इस करंट को हम बराबर लिखेंगे जो करंट यहाँ फ्लो कर रहा है, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा लिखा हुआ है कि दोनों केस में करंट सेम है। यहाँ पर करंट निकालने के लिए हमें यहाँ पे भी ई इक्विवेलेंट निकाल रखा है, वो रहा ई, और यहाँ पे भी आपको capital R plus small R equivalent R by two के बराबर करना होगा। आप इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, कुछ कुछ तो कटेगा, ये आपने काट दिया, इधर उधर ले जाएंगे, जब पूरा ले जाएंगे ले जाएंगे तो सॉल्व करेंगे ना, तो स्मॉल are असल में कैपिटल आर के बराबर आएगा। ऐसा ऑप्शन हमारे पास एक है और वो ऑप्शन है ऑप्शन वन, तो इसका आंसर होगा आंसर वन। ये सवाल जो हम देख रहे हैं ये एनएलएम और थोड़ा बहुत फ्रिक्शन इसमें इन्वॉल्व है, और आपसे पूछा जा रहा है कि दो दो ब्लॉक है, पुली है, और यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन भी आपको दे रखा है point zero zero point zero two, जैसा कि आप देख सकते हो। इसका मास 40 के जी है, इसका मास 4 के जी है, और आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर इस सिस्टम को हम रिलीज़ करें फ्रॉम the rest तो इस सिस्टम का या इस सिस्टम के इन दोनों ब्लॉक का एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। आप जब इस सिस्टम को रिलीज़ कर दोगे तो ये वाला नीचे आएगा, ये वाला इस तरफ जाएगा, और इस एक्सेलरेशन को निकालने के लिए हमें फ्री बॉडी डायग्राम बनाना होगा और हम वो बनाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे दिखाएंगे 40 न्यूटन, यहाँ पे टेंशन दिखा सकते हैं, यहाँ पे भी आपको टेंशन दिखाना है, और यहाँ पर आपको काइनेटिक फ्रिक्शन भी दिखाना है। काइनेटिक फ्रिक्शन इसलिए क्योंकि जब ये इस तरफ चलेगा, इन दोनों सरफेस, ब्लॉक सरफेस और जिस ज़मीन पे ये चल रहा है उनके बीच में रिलेटिव मोशन हो रहा है, इसलिए काइनेटिक फ्रिक्शन तो आएगा ही।
जब काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू निकालोगे तो म्यू के इंटू एन आपको लिखना होगा। जब आपको एन लिखना होगा तो एन आएगा एम जी, यहाँ पे एन एम जी आ रहा है तो आपने एम जी मतलब 40 इंटू टेन कर दिया। आप जब इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा 8 न्यूटन। तो आपको ये समझ में आ रहा है कि इस तरफ 40 न्यूटन लग रहा है और इस ब्लॉक पर इस तरफ फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू 8 न्यूटन है। वैसे तो तरीका ये होता है कि आप एक इक्वेशन इस पर लिखो, एक इक्वेशन इस पर लिखो और उन दोनों को सॉल्व करके आप ए को निकाल सकते हो। वो एक तरीका है 40 minus T is equals to four A, और आप इस पर इक्वेशन लिखोगे T minus eight is equals to आप कह सकते हो फोर्टी ए। अब इन दोनों इक्वेशन को अगर ऐड करते हो तो 32 आएगा और आप जब यहाँ पे ऐड करोगे तो ये आएगा 44 ए, और इस तरह से जब आप ए निकालोगे तो 32 बाई 44 सॉल्व करने पर अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये 8 बाई 11 आ रहा है। हालांकि आप एक और चीज़ कर सकते थे, आप देख सकते हो कि ये वाला जो फोर्स है ये इस छुक छुक गाड़ी को आप इसे एक छुक छुक गाड़ी मान सकते हो और छुक छुक गाड़ी आपकी इस मसूरी की ज़बरदस्त पहाड़ी से ऐसे गुजर रही है। ये जो छुक छुक गाड़ी आपकी इस मसूरी की पहाड़ी से गुजर रही है, इस छुक छुक गाड़ी को चलाने वाला कौन है, कौन सपोर्ट कर रहा है? आप बोलोगे 40। क्या कोई ऐसा भी है जो इस पूरी छुक छुक गाड़ी के अपोजिशन में खड़ा है? आप बोलोगे हाँ सर, ये वाला खड़ा है 4। तो जो सपोर्ट कर रहा है उसमें से अपोज वाले को आप माइनस करेंगे और उसके बाद आप डिवाइड करेंगे total mass of all the डब्बा ऑफ छुक छुक गाड़ी। छुक छुक गाड़ी में दो ही डब्बे 4 और 40, इन दोनों को ऐड करेंगे तो 44 आएगा। इससे भी आपका आंसर वही आ रहा है जो यहाँ पे आया था। तो दोनों तरीके हो सकते हैं। तो इसका आंसर आ रहा है एट बाई इलेवन और इस तरह से इसका आंसर होगा आंसर 4। ये क्वेश्चन काइनेमेटिक्स से है। पार्टिकल स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट है और कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। पहले टी वन सेकेंड में 10 मीटर चला है और आपसे पूछा जा रहा है कि अगले टी वन सेकेंड में वो कितना चलेगा। देखिए, जब हम काइनेमेटिक्स के सवालों को करते हैं तो हमें एक कंसेप्ट याद होता है। कंसेप्ट ये होता है कि जब भी पार्टिकल स्टार्ट करे फ्रॉम रेस्ट और वो कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव करे तो इक्वल टाइम इंटरवल में जो वो डिस्प्लेसमेंट ट्रेवल करेगा वो डिस्प्लेसमेंट का रेशियो कुछ इस तरह से होता है। वो टाइम इंटरवल कुछ भी हो सकता है। पहले 20 सेकंड में जितना चलेगा अगले 20 सेकंड में उसका 3 गुना चलेगा, अगले 20 सेकंड में वो पहली बार जो चला था उसका 5 टाइम्स चलेगा और अगले 20 सेकंड में वो जो पहली बार चला था उसका 7 टाइम चलेगा। और ये खेल सिर्फ 20 सेकंड का नहीं है, आप कोई भी टाइम इंटरवल लीजिए। मान लीजिए आपने कहा कि पहले 30 सेकंड में वो इतना चला तो अगले 30 सेकंड में जितना वो पहले चला था उसका 3 टाइम्स चलेगा। तो ये सवाल इस रेशियो पे बेस्ड है। ये रेशियो हम सबको याद होना चाहिए और अगर याद नहीं है तो हम इसे निकाल भी सकते हैं। अगर आप निकालना चाहेंगे तो आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि पहले टी वन टाइम में वो half A T one square displacement किया होगा और अगले टी वन टाइम तक टोटल टाइम टू टी वन हो गया होगा, तो उस समय जो टोटल डिस्प्लेसमेंट रहा होगा वो रहा होगा half A two T one का स्क्वायर।
अगर आप इन दोनों डिस्प्लेसमेंट से भी क्वेश्चन सॉल्व करना चाहे तो आप इससे भी सॉल्व कर सकते हैं, हालांकि इस रेशियो से यह सवाल चुटकियों में होने वाला है। पहले मैं आपको इस रेशियो से यह सवाल बता दूं। पहले टी वन सेकेंड में 10 मीटर चला है तो अगले टी वन सेकेंड में उसका तीन गुना यानी थ्री टाइम्स चला होगा, तो आंसर 30 मीटर होना चाहिए। परंतु अगर आपको ये रेशियो याद नहीं है और फिर भी आपको ये सवाल करना है तो ये दो इक्वेशंस आपके पास है। एस वन में आप लिखोगे 10 मीटर और जब आप इसमें कुछ लिखना चाहोगे तो इसमें आपको लिखना पड़ेगा पहला एक सेकंड का और अगले टी वन टाइम का टोटल टाइम इंटरवल में टेन तो चला ही था, टेन में प्लस अगले टी वन सेकंड में वो एस और चला होगा। आप अगर इन दो इक्वेशन को डिवाइड भी करेंगे ten upon ten plus S और यहाँ पे आप लिखेंगे वन बाई फोर, अगर आप इससे भी सॉल्व करेंगे तो आपका एस आएगा थर्टी, तो आंसर तो थर्टी मीटर ही है। ये सवाल इलेक्ट्रिक फील्ड चैप्टर से आया है। इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में जो रिलेशन होता है ये उस पे बेस्ड है। हम सब जानते हैं कि रिलेशन क्या होता है। अगर आपको पोटेंशियल दे रखा हो तो ये फॉर्मूला हम सब जानते हैं, कुछ इस तरह का फॉर्मूला ई निकालने के लिए होता है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमारा ये पोटेंशियल सिर्फ x का फंक्शन है। जब ये केवल x का फंक्शन है तो y और z दिशाओं में ये चेंज नहीं हो रहा होगा, तो इन दोनों वैल्यू का आपको ज़ीरो लिखना होगा। अब केवल ये वैल्यू बची है। आप जब इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो minus six x i cap आपका ई वेक्टर आ जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है कि ये ई वेक्टर इस पॉइंट पे कितना आएगा, तो जब इस पॉइंट पे पूछा है तो x की जगह वन, y की जगह ज़ीरो और z की जगह थ्री लिखना है। यहाँ पे सिर्फ x ही है तो x की जगह आप माइनस x की जगह वन लिखेंगे तो सॉल्व करने पर यह आएगा माइनस सिक्स आई कैप। इसका answer minus six volt per metre है। मुझे लगता है यहाँ पे आई कैप भी दे रखा होगा, अगर हम आई कैप भी ले लें तो इसके हिसाब से इसका आंसर आंसर वन होगा। ये सवाल प्रोजेक्टाइल मोशन से आया हुआ सवाल है। सवाल में आपसे बोला जा रहा है कि ग्राउंड से आपने एक पार्टिकल को फेंका है और आपने एक एंगल पे फेंका होगा, एंगल आपको नहीं बताया, आपको स्पीड भी नहीं दी है, पर आपसे ये बोला जा रहा है कि जो बंदा फेंक रहा है उसके हिसाब से जो मैक्सिमम पॉसिबल रेंज आ सकती है उसकी वैल्यू आपको 100 मीटर गिवन है। आपसे पूछा जा रहा है कि इसी बंदे के द्वारा जो मैक्सिमम पॉसिबल हाइट ये अचीव कर सकता है उस पार्टिकल को फेंकने में, वो मैक्सिमम पॉसिबल हाइट कितनी होगी। कोई भी प्रोजेक्टाइल मोशन में maximum possible range theta is equals to 45 पे आती है और वो maximum possible range u square upon g होती है, उसका फॉर्मूला होता है। आप इसको 100 के बराबर करेंगे क्योंकि एग्जामिनर आपको बोल रहा है कि मैक्सिमम पॉसिबल रेंज 100 मीटर है।
अब एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है कि maximum height for the same speed कितनी होगी। तो आप जब मैक्सिमम हाइट का भी फॉर्मूला लिखेंगे तो वो भी u square sine square theta upon two g आएगा। मैक्सिमम हाइट तब आएगा जब आपका थीटा 90 डिग्री होगा, यानी आप पार्टिकल को सीधे ऊपर की तरफ फेंकोगे तभी आप मैक्सिमम पॉसिबल हाइट पे अपने उस पार्टिकल को पहुंचा पाओगे। तो मैक्सिमम पॉसिबल हाइट के लिए थीटा 90 होगा, तो उसका आंसर होगा u square upon two g. U square upon g hundred है, तो u square upon two g कितना होगा, हंड्रेड अपॉन टू, आप कह सकते हो फिफ्टी मीटर। तो इसका आंसर होगा फिफ्टी मीटर, यानी आंसर थर्ड। ये सवाल फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे बेस्ड है। सवाल में आपको एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपको दे रखा है। आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो इलेक्ट्रिक फील्ड आपको दे रखा है वो कुछ 200 साइन 6 इंटू टेन की पावर फिफ्टीन टी प्लस साइन 9 इंटू टेन की पावर फिफ्टीन टी दे रखा है। अगर आप इस इलेक्ट्रिक फील्ड की इक्वेशन को देखेंगे तो आपको साफ साफ दिखाई देगा कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव असल में एक सिंगल वेव है ही नहीं, ये असल में दो अलग अलग वेव का कॉम्बिनेशन है। आप कह सकते हो कि आपकी मेटल प्लेट के ऊपर आप जो लाइट भेज रहे हो वो मोनोक्रोमेटिक नहीं है, बल्कि वो डायक्रोमेटिक है। उसमें एक साथ दो दो वेवलेंथ या दो दो फ्रिक्वेंसी की लाइट आप उसमें भेज रहे हो। और जब ऐसा होता है ना, ऐसे में कोई आपसे पूछे कि ऐसा भेजने के बाद आपको वर्क फंक्शन भी दे रखा है और आपसे पूछा जाए कि maximum kinetic energy of emitted electron क्या होगा, तो हम जानते हैं H F minus phi is equals to K E max होता है। और के ई मैक्स निकालने के लिए आपको चाहिए H F energy of photon, जिसको आप फेंक रहे हो, माइनस फाइव वर्क फंक्शन आपको दे रखा है और उससे आपको के ई मैक्स मिल जाएगा। पर सवाल ये उठता है कि आप दो तरह के फोटोन फेंक रहे हो, एक का फ्रिक्वेंसी है सिक्स इंटू टेन की पावर फिफ्टीन हर्ज और एक का है नाइन इंटू टेन की पावर फिफ्टीन हर्ज। तो हम कौन से फ्रिक्वेंसी को यहाँ पर लिखे? जब आप ऐसी लाइट भेजते हो जिसमें एक से ज़्यादा फ्रिक्वेंसी हो, तो सबसे ज़्यादा अगर आपसे कोई पूछे कि के ई मैक्स आपको निकालना है, तो के ई मैक्स डिसाइड होता है हायर फ्रिक्वेंसी वाली ई एम वेव से, और हायर फ्रिक्वेंसी वाली ई एम वेव यहाँ पर ये है। इसीलिए आप अगर देखेंगे तो कैलकुलेशन करी गई है 6.6, ये तो एच का वैल्यू लिखा है मैंने, और साथ में जो फ्रिक्वेंसी मैंने लिखा है वो ये वाला नहीं लिखा है, ये ओमेगा है एंगुलर फ्रिक्वेंसी। तो आपको ओमेगा को जब तक आप omega is equal to two pi f के हिसाब से, जब तक आप ओमेगा को टू पाई से डिवाइड नहीं करते ये एफ में कन्वर्ट नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको हमने कन्वर्ट भी किया है टू पाई से डिवाइड करके। बाकी तो कैलकुलेशन है। एच एफ जूल में आता, उसको इलेक्ट्रोवोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन से डिवाइड भी किया गया है। थोड़ी सी कैलकुलेशन थी इसमें, और वहाँ से 5.9 इलेक्ट्रोवोल्ट एनर्जी ऑफ फोटोन निकल के आता है। क्या करेंगे हम इस एनर्जी का? ये एनर्जी हमने यहाँ रखने के लिए निकाली है। तो आप जब 5.9 को यहाँ रखोगे और 2.5 को आप यहाँ रखोगे तो आपको के ई मैक्स की वैल्यू ज़रूर मिल जाएगी। आप अगर देखेंगे इसको सॉल्व करने पर ये आ रहा है 3.4, तो हम कह सकते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए आंसर 1। ये सवाल वर्क एनर्जी थ्योरम से आया हुआ सवाल है। सवाल में एक ब्लॉक को हमने ऊपर से रिलीज़ किया है, ग्राउंड से वाई हाइट ऊपर से हमने इसको रिलीज़ किया है। क्वेश्चन में पूछा है कि जब ये ब्लॉक why not नीचे आ जाएगा तब इस ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। ये बहुत ही आसान सवाल है। अगर आप देखेंगे जब वो नीचे आ रहा होगा तो इस पर ग्रेविटी फोर्स लग रहा होगा नीचे की तरफ और इसका डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट है why not. तो अगर आपसे कोई पूछे कि ग्रेविटी फोर्स ने इस पर कितना वर्क डन किया, M G Y naught. Gravity force के अलावा और कोई फोर्स हमें यहाँ पे दिखाई भी नहीं दे रहा और दे भी नहीं रखा, तो यही वर्क डन को हम लिखेंगे चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर। वर्क एनर्जी थ्योरम इसी को बोलते हैं। फाइनल काइनेटिक एनर्जी के ई है, इनिशियल तो हमको ज़ीरो दे ही रखी है, तो हम कह सकते हैं कि के ई निकल के आ जाएगा एम जी why not. तो अगर ऑप्शन देखें तो इसका आंसर होना चाहिए थर्ड, इसका आंसर होगा थर्ड। ये सवाल रेडियो एक्टिविटी और रेडियो एक्टिव डिके प्रोसेस पर है। आपको एक अनस्टेबल न्यूक्लियस दे रखा है जिसका कई बार सिलसिलेवार तरीके से डिके हो रहा है। पहली बार अल्फा से डिके हुआ, अगली बार बीटा माइनस से डिके हुआ, अगली बार अल्फा से डिके हुआ और अगली बार गामा से डिके हुआ। गामा डीके एक ऐसा डीके है जिसमें ना तो जेड बदलता है ना ही मास नंबर चेंज होता है। आपसे यही पूछा जा रहा है कि इन सारे डीके के बाद जो फाइनल न्यूक्लियस आएगा उसका मास नंबर और उसका एटॉमिक नंबर क्या होगा। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि गामा की चिंता हमको नहीं करनी है, क्योंकि गामा से ना तो जेड बदलेगा और ना ही ए, यानी फाइनल न्यूक्लियस जो मिलेगा उसका जेड जो अभी 74 है, इतने सब कुछ होने के बाद गामा कुछ नहीं करेगा उसके जेड में और ना ही उसके मास नंबर में। तो फिर कौन करेगा? ये जो अल्फा दिख रहा है, अल्फा की खास बात ये होती है कि जब भी एक अल्फा डिके होता है, एक, वो जेड को 2 से कम कर देता है और मास नंबर को 4 से कम करता है। और beta minus, beta minus mass number पे कोई असर नहीं डालता है। बीटा माइनस अगर कुछ करता है तो बीटा माइनस डीके प्रोसेस के बाद जेड का वैल्यू 1 से बढ़ जाता है। ये बातें अगर आपको याद है तो इस सवाल में कुछ भी नहीं है। देखिए दो बार अल्फा डीके हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि मास नंबर जब 1 से 4 से होता है तो अगर दो अल्फा डीके हो रहे हैं यानी 8 से कम हो जाएगा। हम कह सकते हैं कि मास नंबर की वैल्यू जो 182 आपको दिख रही है आप उसे 8 से कम कर दीजिए। जब आप 182 में से 8 कम करते हो तो आपको जो नया मास नंबर मिलता है वो 174 होता है। अगर आप देखेंगे तो मास नंबर 174 के दो ऑप्शन है, लेकिन उन दोनों में एटॉमिक नंबर अलग अलग है। इसका मतलब हमें अभी एटॉमिक नंबर भी चेक करने होंगे।
आप जानते हैं अल्फा पार्टिकल जो एक होता है वो एटॉमिक नंबर को दो से कम करता है। अब आपके पास तो दो दो अल्फा है, इसका मतलब एटॉमिक नंबर फोर से कम होगा। तो अगर केवल अल्फा डीके हो रहा है तो वो एटॉमिक नंबर को 70 बना देगा, क्योंकि पहले 74 था, 4 से कम करोगे तो 70 हो जाएगा। पर बच्चों यहाँ पे बीटा माइनस डीके भी हो रहा है और beta minus decay atomic number को वन से इंक्रीज करता है। तो अगर हम ये समझ लें कि बीटा माइनस डीके हो रहा है तो हमारा नया, जी हाँ, हमारा नया एटॉमिक नंबर जो इन सब के बाद होगा वो होगा 71। तो अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो इसका आंसर होगा आंसर वन।